प्यारे दोस्तों, आज के इस क्लास में आपके सामने मैं एक ऐसा इंपॉर्टेंट डेरिवेशन लेकर के आ चुका हूँ जो बोर्ड एग्जाम में आपका पूरा पाँच नंबर के अंतर्गत पूछा जाता है। तो आज के इस क्लास में हम लोग बात करेंगे समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए किस प्रकार से व्यंजक आपको आप लोग फाइंड करेंगे, वो आज के इस क्लास में हम लोग पूरा कंप्लीट अच्छे तरीके से पूरा डायग्राम के साथ समझने वाले हैं। तो वीडियो भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको अगर आप लोग एक बार देख लोगे ना तो ये डेरिवेशन मैं गारंटी देता हूँ कि आपको कभी नहीं भूलेगा। बिल्कुल एक एक करके हम लोग ए टू जेड सारा का सारा एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो चलिए फिर करते हैं भाई समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक कैसे फाइंड करेंगे। इससे पहले देखो मैं आपसे यही कहूंगा कि जो डायग्राम वाले क्वेश्चन होते हैं फिजिक्स में उनमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है भाई उसका चित्र। तो देखो इसमें जैसे समांतर प्लेट संधारित्र जो होता है इसमें दो पहले क्या है, ये प्लेटें हैं। देखो जो चीज़ हमारी चित्र में दिखाई गई है वैसे ही हमको यहाँ पर पहले लिखना होता है इसकी थ्योरी में, और वही चीज़ अगर आप लोग अपने से लिख दो तो आपके लिए और बेहतर हो जाता है, क्योंकि अगर आप किताबी भाषा को लिखोगे तो फिर वहाँ पर क्या होगा, चीज़ें जो है भूल जाती हैं। तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जहाँ तक हो सके उतना अपनी भाषा का इस्तेमाल करके चीज़ों को डिफाइन किया करो। तो देखो यहाँ पर लिखा गया भाई कि माना ए और बी समांतर प्लेट संधारित्र की दो प्लेटें हैं जिनके बीच की दूरी स्मॉल डी है तथा उनमें से प्रत्येक का क्षेत्रफल ए है और दोनों के मध्य के परावैद्युतांक वाला माध्यम है। देखो यहाँ पर ए जो रेड आपको दिख रहा ना और ये बी, दो क्या भाई, ये दो प्लेटें हैं जहां पर ए पर क्या है, प्लस क्यू चार्ज है, और इसमें अगर आप देखो तो इससे आप अगर जो बी पर जब आते हो तो बी में जो आपका ए वाले पार्ट का एरिया है यानी कि इसके तरफ वाला एरिया, इसमें देखो माइनस चार्ज है और बी का जो बाहरी क्षेत्र है उस पर प्लस चार्ज रहेगा जो कि पृथ्वी से संबंधित है, इसलिए ये पृथ्वीकृत हो जाता है और प्लस चार्ज आपका पृथ्वी में चला जाता है। इतना आपको क्या करना है यहाँ पर समझना है, ठीक है ना। चलिए तो आप देखो यही चीज यहां पर फिर से लिखना पड़ेगा, इन दोनों के बीच की देखो दूरी क्या है, स्मॉल डी है। अब यहां पर क्या है, प्लेट ए को क्यू आवेश देने पर बी के समीपवर्ती तल पर माइनस क्यू आवेश देख सकते हैं। यहां पर देख सकते हैं ना, समीपवर्ती तल यही तो है, ए के इधर वाला, ये क्या होगा, समीपवर्ती कहलाएगा यानी पास वाला, और दूरवर्ती क्या होगा तो बा, बाहर वाला। तो यहां पर क्या है, दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश उत्पन्न हो जाता है वो इसके कारण, ठीक है। जबकि प्लेट बी के दूसरे तल का संबंध पृथ्वी से होता है, इसलिए प्लस क्यू आवेश जो है पृथ्वीकृत हो जाता है। मैंने बताया कि भाई जो बी का हमारा बाहरी वाला क्षेत्र है इसमें जो प्लस क्यू चार्ज था वो पृथ्वी से कनेक्ट है, ये देख सकते हो, और ये प्लस क्यू चार्ज इसलिए पृथ्वी में चला जाता है, ठीक है ना। तो बचा क्या, ये प्लस चार्ज और इसका माइनस चार्ज केवल, ठीक है। अब देखिएगा इसलिए आपको इतना थ्योरी समझाना है। अब बताओ यहाँ पर कुछ ऐसा है जो आपको समझ में ना आया हो, बहुत ईजी है इतना लिखना और चित्र बनाना, ठीक है। चित्र बना दो और इतना लिख दो, तो यहीं से एग्जामिनर को ये लगेगा कि आपने भाई बहुत अच्छा किया है और नंबर फिर आपका नहीं कटेगा यहाँ से। इसके बाद देखो यहाँ पर प्लेटों पर आवेश का पृष्ठ घनत्व, जो कि आवेशों का जो पृष्ठ घनत्व होता है प्लेटों के लिए, वो आपका पूरे एरिया पे निकलेगा, यानी कि जो प्लेट का पूरा क्षेत्रफल होगा। तो इसको देखो पृष्ठ घनत्व को हम सिग्मा से व्यक्त करते हैं, तो सिग्मा बराबर क्यू अपॉन ए, जहां आप कह सकते हो कि आपका जो क्यू है वो आवेश है और ए क्या है भाई, प्लेटों का क्षेत्रफल है। तो कह सकते हो कि संपूर्ण क्षेत्रफल पर या एकांक क्षेत्रफल पर जितना भी आवेश है उसी को हम क्या बोलेंगे, पृष्ठ आवे, आवेश का पृष्ठ घनत्व, ठीक है। अब देखिएगा ये एक नया फार्मूला है, इसको याद रखना, अभी हम लोग इसका जो है यूज करके आपको बताएंगे। अब देखो आपने पृष्ठ घनत्व तो निकाल दिया जब, तो उसके बाद निकला, निकालना क्या है, प्लेटों के बीच में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर E है तो E बराबर होगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, जहां एप्सिलॉन नॉट का मान होता है के एप्सिलॉन नॉट, या ये क्या होती है, परावैद्युत की वैद्युतशीलता होती है। इसके बाद देखना यहां से हम लोग करेंगे सॉल्यूशन। अब देखो ये जो आपका सिग्मा है, यहाँ पर सिग्मा बराबर ऑलरेडी आपके पास वैल्यू दी गई है, तो क्या करोगे आप, इसकी जगह पर सिग्मा का मान पुट कर देना है, यानी रख देना है, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं भाई, यहाँ पर सिग्मा तथा एप्सिलॉन नॉट का जो मान है इनको रख देते हैं, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता फिर निकलेगी। तो देखिएगा ई बराबर आपका यहाँ पर चल रहा था, E इक्वल टू क्या चल रहा था, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन। अब यहाँ पर सिग्मा का भी वैल्यू है, एप्सिलॉन का भी वैल्यू दिया गया है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इनको जो है रखेंगे, तो हमारा निकल के आएगा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी ई। तो ये हो जाएगा क्यू बटे ए, और इसका वैल्यू कितना भाई, तो के एप्सिलॉन नॉट है, तो यहाँ पर लिखेंगे इसको के एप्सिलॉन नॉट. ये हमारा क्या निकल के आया है, तीव्रता। अब यहां से क्लियर है ना इतनी चीज, एक चीज हमारी निकल के आई वो है तीव्रता। तो आप इसको समझ सकते हो, ये ई है यानी कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, ठीक है, ये निकल के आया। अब देखना इसके बाद आपको यहां पर लिखना है थोड़ा सा थ्योरी को, क्या लिखना है तो समझिएगा, यहां पर लिखेंगे माना, माना दोनों, ठीक है, जितना मैं बता रहा हूं आप उतना लिखोगे। माना दोनों प्लेटों, यानी कि जो हमारी ये दो प्लेटें हैं इसमें समझिएगा चित्र में, चित्र के अनुसार ही हम सारी चीजें बना रहे हैं, ठीक है। ये दो प्लेटें हैं, तो आप यहां पर लिखना स्टार्ट करोगे कि माना दो प्लेटें, दो प्लेटों के बीच, मतलब आपको इतना लिखना है कि प्लेटों के बीच का जो विभवांतर है इनके बीच का वो क्या है, भी है, और इनके बीच की दूरी क्या है, डी है। तब जब आप लोग विभवांतर और दूरी को दर्शा देते हो तो फिर यहाँ से आप निकाल सकते हो प्लेटों के बीच का वैद्युत क्षेत्र। तो देखो यहाँ पर अब थोड़ा सा एक और फार्मूला बनेगा। देखो यहीं पर सबसे ज़्यादा गलती होती है। तो भाई प्लेटों के बीच का जब क्षेत्रफल निकालेंगे, प्लेटों के बीच का वैद्युत क्षेत्र है ना, यहाँ पर आप वैद्युत क्षेत्र कर लो, क्षेत्र नहीं रहेगा, वैद्युत क्षेत्र। तो ये होता है E बराबर V बटे D, ठीक है। ये हमारा V जो है ये विभवांतर है और D क्या है, ये आपका प्लेटों के बीच की दूरी है। तो E बराबर V बटे D एक नया फॉर्मूला बन गया। अब बोलेंगे यहां से आपको क्या इससे देखने को मिल रहा है, तो भाई E तो ऑलरेडी हमारे पास दिया है ना वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, अब यहां पर भी E है, तो हम इसको ऐसा करें कि भाई जो हमारा विभव है वो निकल के आ जाए, है ना। तो देखिए आप इससे क्या करोगे, D को E के गुणे में ले आओगे तो V बच जाएगा जो कि हमारा विभव है। तो V बराबर आपका क्या बनेगा, E इंटू डी, ये फॉर्मूला बना। अब यहां से आप क्या करोगे, E का मान जो है इसमें रख देना है। तो भाई समीकरण एक में देखो E का वैल्यू दिया गया है, तो क्या लिखोगे यहां पर, लिखोगे समीकरण एक से, समीकरण एक से E का मान रखने पर, ठीक है, रखने पर। अब देखिएगा यहां से जब हम लोग इसमें E का मान रखते हैं तो इस E की जगह पर पूरा इस वैल्यू को रख देंगे, तो Q बटे K epsilon naught A into D, ये बना हमारा। यही तो था भाई, E की जगह पर ये पूरी वैल्यू थी, इसको उठा के हमने यहाँ पर रख दिया और D आपका ऑलरेडी यहाँ पर गुणे में रहेगा, तो सॉरी यहाँ पर D जो रहेगा वो आपका गुणे में ऊपर रहेगा, तो हमने नीचे कर दिया है, है ना, E इंटू डी है, तो इसको यहाँ से हटा के यहाँ पर रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका Q into D upon K epsilon naught A, ये हमारा विभव का फार्मूला एक बना। क्या बना भाई, विभव। अब आपको पता है कि संधारित्र की जो धारिता होती है इसका सूत्र होता है C बराबर Q बटे V। तो यहां पर आपको निकालना क्या है क्वेश्चन में भाई, तो संधारित्र की धारिता। तो यहां पर लिखेंगे आप संधारित्र की धारिता C बराबर Q बटे V, ये होता है। तो अब क्या करोगे आप लोग, आपके पास V का मान ऑलरेडी दिया गया है, है ना, तो क्या कर दो भाई, डायरेक्ट आप V की जगह पर इस पूरी वैल्यू को रख दो, तो यहां से C का मान अपने आप निकल आएगा और यही हमें इस क्वेश्चन में निकालना है, ठीक है। तो यहां से देखिएगा C बराबर Q ऊपर है, बटे में क्या करेंगे, इस वैल्यू को रखते हैं, तो Q इंटू डी और होल अपॉन यहां पर इस वैल्यू को, तो जो बटे की वैल्यू रहेगी वो पुनः ऊपर जाएगी, तो इसलिए इस वैल्यू को हम लोग अभी ऊपर रख देते हैं के एप्सिलॉन not a, इतना रहेगा। अब देखो Q से Q क्या होगा हमारा, कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या? तो सी बराबर K epsilon naught A upon D, ये चीज आपके पास बच के आ रही है ना। अब ये जो चीज बची है इसी को बोलते हैं संधारित्र की धारिता, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। इतना ही आपको क्या करना था इस क्वेश्चन में डिफाइन करना है। इसका जो मात्रक होता है ये होता है फैरेड में, है ना, फैरेड में। तो इस तरीके से आप इसको लिख सकते हो ये। आ, और हाँ, जहां पर के क्या भाई, के आपका वायु या निर्वात के लिए इसकी वैल्यू जो होती है वह एक होती है, ठीक है, एक के बराबर होती है। और एप्सिलॉन not का जो मान होता है ये भी याद रख लो आप लोग, एप्सिलॉन not का जो मान होता है वो होता है आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घाते माइनस का बारह फैरेड मीटर, ठीक है। यहाँ पर अगर इस वैल्यू को यहाँ पर फैरेड प्रति मीटर में, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर ये चीज़ें रख सकते हो, ठीक है। तो आज का ये क्लास आपको कैसा लगा, क्या सारी चीज़ें समझ में आई है या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आप लोग physics, chemistry, biology, Hindi, English all subject का कंप्लीट पीडीएफ नोट्स चाहते हो तो आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर है nine five double one four seven zero five three four. इस व्हाट्सएप नंबर पर क्या कर सकते हो आप लोग, कमेंट मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पर, ठीक है ना। व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर देना कि भैया मुझे नोट्स चाहिए, तो मैं आपको पीडीएफ नोट्स जो है ये यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट का प्रोवाइड करा दूंगा नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग ये सारी तैयारी को अपनी कर सकते हो। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।